खुरूआबी करेंगर में जो हमने से अपनी खुसी आगाज करते हैं हम इनहीं खुस्क zeggen क request करेंगे कि केंवल कियोiox खुस से अपने अअ करते हैं इन पार हाज करेंगे जूते हैं drop or less कि अपनी हम आगाज पहले हुछ तो देखिए अब यह बता रहे थे कि हम कभी नहीं है और हम बताते हैं कि कभी जीवन आसान नहीं है है ना तो मैंने लिखी है कुछ कभिताइं लिखी है मैं साइरी नहीं लिखता हूँ अधिकतर साइरी यह बहुत कम लिखा करता हूँ ये है कविता है हमारे आप लोग सुनिएगा कि कभी जीवन आसान नहीं ये सब के बस का काम नहीं कभी जीवन आशान नहीं ये सब के बस का काम नहीं एक सब्द को जोडने के लिए हमें कई बार तूटना पड़ता है एक लाइन को जोडने के लिए हमें कई बार तूटना पड़ता है फिजा में नई बहार लाने को साखों से छूटना पड़ता है फिजा में नई बहार लाने को साखों से छूटना पड़ता है और गैरों को खुश करने के लिए परिवार छोड़ना पड़ता है क्योंकि हम छोड़ के चले आते हैं हम यहां आएं लोगों के साथ मौज मस्ती कर रहे हैं कि गैरों को खुष करने के लिए परिवार छोड़ना पड़ता है सब की महफिल आपकी महफिल सजाने को तेवार छोड़ना पड़ता है होली को हम होली मिलन समारों में होते हैं हमको पता है नहीं हमारे घर में कौन आया था और निकल गए जब गाउं छोड़कर निकल गए जब गाउं छोड़कर तो गाउं को कविताओं में याद किया करते निकल गए जब गाउं छोड़कर गाओं को कविताओं में याद किया करते और कभी कभी दस बारह दिन तक बिन परिवार को देखे रहा करते और अपनी जीवन की गाथा को कविताओं में कह देते हैं कोई भी हो परिस्थिती भले हर हाल में सह लेते हैं और कभी कभी अपनों की बीच हम काफिर तक बन जाते हैं अनुवरत चलते रहते इन इस दिन तभी मुसाफिर कहलाते हैं और एक है जैसे कि हम पिछली बार भी आये थी तो एक बहुत ही अच्छी पोएम सुनाये थे आप लोगों को हाथ से कविता है अधिकतर हम लिखा करते हैं चेहरा भी वैसे है आप देख सकते हो कल देखिएगा यूट्व में बहुत अच्छी आएगे तो वह सुनाता हूं मैं आप लोगों को बहुत ही प्यारी है और देखिएगा कि उससे केवल साइरी में ही लीजिएगा किसी के अधिगा है चैया चनलाईनी है सुनिएगा छेषा आय्रियों आपको सुनाओंगा बहुत अच्छी कि क्या बताओं मेरे मुकदर में क्या बताओं, क्या बताओं कि क्या लिखा था मेरे मुकदर में, खुसियां ही नहीं दे उस जालिम सितम गरने, और बोला कि जाते जाते चेहरे की हसी तो लटा देती, बोला कि जाते जाते चेहरे की हसी तो लटा देती, बोली कि बाबु अब मिलेंगे अगले दिसम्बर में, बोला कि बाबू अब मिलेंगे अगले दिसंबर में और दिसंबर का वादा देकर भाईया वन आई धाई साल दिसंबर का दिसंबर का वादा देकर भाईया वन आई धाई साल और जब आई तो उसके साथ था उसका खटाई लाल दिसंबर का वादा देकर वो नाई धाई साल जब वापस आई तो उसके साथ था उसका खटाई लाल मैं बोला कि पगली तू तो बड़ी बेवफा निकली मैं बोला मैं बोला कि पगली तू तो बड़ी बेवफा निकली बोली कि पागल डबल हो गई हूं पहले चार पाई नि पूंन नहीं कर पायाँ बैठ करके पास बोला कि आंखे डालो कर बात करبح बोला की आखों में आखे डाल कर बात कर बोले कि एतनी दूर से आयों, एनरजी खतम है, मुझे भूख सताने लगी, पहले कुछ खाने को दीजिए, आप मेरे हसीन सपनों को वो गमगीन बना गई, अपने माशूमियत का किस्सा कुछ हसीन सुना गई, और जितना पैसा तो भाईया उसके महभूबार रहते मैंने नही उड़ाया था, उतने कीसे उस वुखड़ने अकिले नमकीन चबा गई,